Hello Friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success Path. आज की इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक Civil Engineering के जो थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो उनका Structural Mechanics का हम सब्जेक्ट यहाँ पर देख रहे हैं। इसके सीरीज चल रही है हमारी, तो सात चैप्टर आपके कंप्लीट हो चुके हैं स्लोप एंड डिफ्लेक्शन तक का। तो यदि आप पीछे की वीडियो नहीं देखे हैं तो Structural Mechanics की प्लेलिस्ट में जाके आप सभी वीडियो देख सकते हैं। यदि आपको इस सब्जेक्ट की नोट्स की ज़रूरत है, पीडीएफ नोट्स चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम जो ग्रुप है वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं हमें। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं अपने सब्जेक्ट से जो आपके एग्जाम होने वाले हैं उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो अपलोड हो चुकी है, जो क्वेश्चन बार बार रिपीट किए जाते हैं एग्जाम में, जो इंपॉर्टेंट है उतने क्वेश्चन आपको जरूर तैयार करने हैं। तो उसकी वीडियोस भी आप थर्ड सेमेस्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सभी वीडियोज़ की लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं सभी वीडियोज़। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, क्योंकि नेक्स्ट सेमेस्टर जो आपका आने वाला है उसकी भी तैयारी आपको इस चैनल पर कराई जाएगी। तो आप इस चैनल से जुड़े रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा चैप्टर है column. तो पहले क्या होता था कि ये चैप्टर में दो टॉपिक होते थे, column एंड स्ट्रट। तो अभी जो आपका सिलेबस है, नए सिलेबस के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं। जो भी सिलेबस में जितने भी चेंजेस हुए हैं, जितने टॉपिक आपके हैं, सेम वही टॉपिक आपको बताया, कोई टॉपिक आपके यहाँ पर छूटने वाला नहीं है। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे आपके जो सीरीज यहाँ पर चली सभी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चल रही है। कोई ऐसा ना कोई एक्स्ट्रा पढ़ाया जा रहा है यहाँ पर और ना कोई आपका कम कोई टॉपिक आपका छूटेगा नहीं, क्योंकि जितना आपको अभी ज़रूरत है सेमेस्टर एग्जाम से रिलेटेड उतना ही टॉपिक आपको यहाँ पर कराए जाएंगे। तो देखिए column हमारा क्या है, इसमें दो टॉपिक थे लेकिन अभी आपका एक ही टॉपिक है, तो केवल एक ही टॉपिक के हम बारे में पढ़ेंगे। आपके सिलेबस में केवल column आपका दिया गया है। तो column से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर दिए जाते हैं column से, तो इसको सभी को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो फर्स्ट जो हमारा टॉपिक है column है, स्तंभ जिसको हम बोलते हैं। तो ये होता क्या है, इसका डिफिनीशन पहले हम देख लेते हैं, फिर हम आगे और भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम कवर करेंगे। तो किसी ढांचे यानी कि कोई भी स्ट्रक्चर या मशीन का वह वर्टिकल जो मेंबर होता है जिस पर सदैव कंप्रेशन यानी कि कंप्रेशन बल या भार कार्य करता है, ठीक है। कोई भी स्ट्रक्चर है या फिर मशीन है, उसका वर्टिकल मेंबर जिस पर सदैव आपका कंप्रेशन बल या भार कार्य करता है उसी को हम बोलते हैं column, ठीक है, उसी को स्तंभ बोलते हैं। तो आप यहाँ से क्लियर कर लेंगे अपना डिफिनीशन कि कोई भी स्ट्रक्चर या फिर मशीन है और उस पर जो वर्टिकल मेंबर है, ठीक है, जिस पर सदैव आपका कंप्रेशन बल या भार लग रहा है उसी को हम बोलेंगे column. कार्य करने वाले बल या भार, जो आपके कार्य करने वाले बल या भार हैं वो अक्षीय यानी कि एक्सियल या फिर उत्केंद्रित इसेंट्रिक दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं। तो एक्सियल क्या होता है, इसेंट्रिक क्या होता है, इन दोनों के बारे में भी आपको आगे बताया जाएगा। तो जो इस पे संपीड़न बल या भार कार्य करता है, ठीक है। तो ये आपका एक्सियल भी हो सकता है, अक्षीय भी हो सकता है और इसेंट्रिक यानी कि उत्केंद्रित भी हो सकता है। जैसे आपका इमारतों में खंभे जिनके सहारे छत टिकी रहती है, जो भी आपकी बिल्डिंग वगैरह बनती है तो उसमें हम Column बनाते हैं और Column के ऊपर हम क्या करते हैं, छत आपकी बनी रहती है जिस पर टिकी रहती है सपोर्ट के लिए, तो यही हमारा Column कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है Column का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ Column क्या होता है। सरल रूप में कालमों को निम्न आधारों पर वर्गीकृत किया जाता है। कुछ बेसिस है, उनके बेसिस पे हम इसका वर्गीकरण करेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। तो Column का वर्गीकरण सबसे पहला जो हमारा आधार है भार के आधार पर। सबसे पहले हम भार के आधार पर देखेंगे जो लोड इन पर आते हैं वो लोड किस प्रकार से हो सकते हैं, ठीक है। तो एक आपका होता है अक्षीय भारित यानी कि एक्सियली जो लोडेड आपका Column होता है, जो अभी आपको बताया अक्षीय भार जो आता है उस पर। दूसरा हमारा भार आता है उत्केंद्र भारित यानी कि इसेंट्रिक लोड आता है। दो प्रकार के लोड हमारे Column पे आते हैं, तो इनके आधार पर दो प्रकार से इनका वर्गीकरण किया गया है। एक हमारा अक्षीय भारी Column और दूसरा हमारा उत्केंद्र भारित Column यानी कि इसेंट्रिक लोडेड Column. तो ये दो प्रकार के भार के आधार पर दो प्रकार के Column हैं। तो अक्षीय भारित Column पर भार उसकी अनुदैर्ध्य अक्ष पर लगता है, जबकि उत्केंद्र भारित Column पर अनुदैर्ध्य अक्ष से हटकर लगता है। अब यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि जो एक्सियल आपका लोडेड है और जो आपका इसेंट्रिक है वो क्या होता है। तो ये आपका मान लीजिए ये आपका Column है, Column का सेंटर होगा, एक्सिस जो आपका इनका सेंटर होगा, सेंटर का जो एक्सिस होगा, तो इस पर अगर कोई लोड लग रहा है, ठीक है, इसके सेंटर पर जो एक्सिस है इनकी, ये आपकी वर्टिकल एक्सिस है, इस पर अगर कोई लोड लग रहा है तो इसके बिल्कुल सीध में, तो ये आपका हो जाएगा एक्सियली लोडेड, ठीक है। और जो अगर इससे हटके, ठीक है, इससे दूर कहीं लग रहा है लोड, यहाँ पर मान लीजिए लग रहा है, ये जो एक्सिस है इसकी वर्टिकल एक्सिस, इससे दूर हटके कहीं लोड लग रहा है, तो इसके बीच की जो दूरी होगी यानी कि जो इनकी एक्सिस है वर्टिकल एक्सिस और ये जहाँ पर लोड लग रहा है तो इनके बीच की दूरी हमारी कहलाती है ये स्मॉल ई, और इसी को हम इसेंट्रिसिटी बोलते हैं, उत्केंद्रता बोलते हैं, और ये हमारा उत्केंद्र लोड है, ठीक है, इसेंट्रिक लोड ये हमारा कहलाता है यही, ठीक है। इसके एक्सिस से जब हटके लगता है, यहाँ पर लग रहा है तो इसेंट्रिक लोड होगा, यहाँ पर लग रहा है तो एक्सियल लोड होगा, तो ये हमारा होता है। और इसके बीच की जो दूरी होती है वही हमारी इसेंट्रिसिटी कहलाती है, इसको हम स्मॉल ई से डिनोट करते हैं। तो आगे भी हम डिटेल में देखेंगे। तो यहाँ से आपका हो गया कि भार के आधार पर जो Column का वर्गीकरण है वो दो प्रकार से होता है, एक्सियली लोडेड Column और आपका हो जाता है इसेंट्रिसिटी लोडेड Column. तो नेक्स्ट हम देखते हैं तनुता अनुपात के आधार पर जो आपका सिलेंडरनेस रेशियो होता है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तनुता आधार आकार के आधार पर आपका तनुता अनुपात के आधार पर आपके Column कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट आपका होता है शॉर्ट Column यानी कि छोटे Column, दूसरा हमारा होता है मीडियम Column यानी कि मध्यम Column, और तीसरा हमारा होता है लंबे Column यानी कि लॉन्ग Column. तो ये तीनों Column को हम पहचानेंगे कैसे, इनकी क्या मतलब ऐसी पहचान है जिससे हम इनको पहचान सके कौन छोटा Column है, कौन लंबा Column है, कौन मध्यम Column है। तो इनको पहचानने के लिए आप देख सकते हैं जो छोटा column है, शॉर्ट column है, जिनमें तनुता अनुपात तीस से कम होता है। ये तनुता अनुपात के आधार पर ही देख रहे हैं, तनुता अनुपात यानी कि जो सिलेंडरनेस रेशियो है उसी के आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है। तो इसमें हम तनुता अनुपात को ही आधार मान रहे हैं, तो इसी के आधार पर इनका वर्गीकरण होगा। जब तनुता अनुपात की वैल्यू यानी कि सिलेंडरनेस, जिसको हम एस आर के नाम से जानते हैं, इसकी वैल्यू आपकी तीस से कम होगी जिस भी column की, ठीक है, जो कोई भी column हो उसको पहले स्टार्टिंग में तो हमको नहीं पता होगा लॉन्ग है, शॉर्ट है, मीडियम है, लेकिन जब हम इसका सिलेंडरनेस रेशियो निकालेंगे किसी भी column का, तो अगर सिलेंडरनेस रेशियो की जो वैल्यू होगी, एस आर की वैल्यू तीस से अगर कम आ रही है तो हम वो आपका column क्या होगा, शॉर्ट column कहलाएगा। तो ये इसकी पहचान है। दूसरा हमारा मीडियम column, तो जब सिलेंडरनेस रेशियो की वैल्यू तीस से एक सौ बीस के बीच में आएगी तो हमारा वो column क्या कहलाएगा, मीडियम column होगा। और जब हमारा सिलेंडरनेस रेशियो की वैल्यू जो आपकी होगी लॉन्ग एक सौ बीस से अधिक होगी, एक सौ बीस से अधिक आ रही है, तो हमारा वो column होगा लॉन्ग column कहलाएगा। तो ये इसकी पहचान है कि जब भी हमारा तनुता अनुपात की वैल्यू तीस से कम होती है तो हमारा शॉर्ट column होता है, तीस से एक सौ बीस के बीच में है तो मीडियम column होगा, और एक सौ बीस से अधिक है तो हमारा लॉन्ग column होता है। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं तीसरा जो हमारा आधार है, तीसरे बेसिस पे जो वर्गीकरण किया गया column का, वो हमारा सिरा स्थितियों के आधार पर। ये भी आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपका, और बार बार ये कंपटीशन में या फिर कहीं पर भी आपसे बार बार पूछा जाता है। इसी से रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल भी मिलेंगे कि ये जो इनके कंडीशंस है, जैसे हम S F D B M D में या फिर अभी हम पिछला जो वीडियो हम देखे हैं उसमें आपका था स्लोप डिफ्लेक्शन में, तो इसी प्रकार से ये भी है कि जैसे उसमें क्या था कि कैंटिलीवर बीम होते हैं, सिंपली सपोर्टेड बीम होती है, उसके पॉइंट लोड होते हैं, उस पर यूडीएल लोड होते हैं, तो ये केसेस होते हैं। लेकिन इसमें केसेस कुछ अलग हैं, लेकिन ये भी उसी प्रकार से कुछ केसेस हैं, चार केसेस आपको मिलेंगे और उस पर अलग अलग फार्मूले आपको मिलेंगे। तो जो सिरा की स्थितियाँ यानी कि इंड कंडीशन उनके हैं, उसके आधार पर column का वर्गीकरण किया गया है और इसके आधार पर column के चार वर्गीकरण हैं। पहला हमारा है जब दोनों सिरे कब्जेदार हो, ठीक है, यानी कि जब जो column होते हैं, कोई भी column है तो उसके दो सिरे होंगे, ठीक है, ये आपका एक इंड हो गया, ये दूसरा इंड हो गया। तो जब जो दोनों सिरे हैं, दोनों इंड इनके अगर कब्जेदार है, हिंज है, ठीक है, इस पर हिंज हिंज लगे हुए हैं दोनों सिरों पर, तो हमारा हो जाएगा हिंज column, यानी कि ये हमारा पहली स्थिति हो गई। और इस स्थिति में आपका क्या होता है, जो प्रभावी लंबाई होगी वो वास्तविक लंबाई के बराबर होगी, यानी कि जो हमारा कैपिटल एल होता है वो हमारा इफेक्टिव लेंथ होती है और स्मॉल एल हमारा एक्चुअल लेंथ होती है। तो इस स्थिति में जब आपके column के दोनों सिरे हिंज, इस पर जो सपोर्ट लगा हुआ हिंज सपोर्ट है, तो इस स्थिति में आपकी एल इक्वल टू एल होती है, यानी कि प्रभावी लंबाई वास्तविक लंबाई के बराबर होगी। नेक्स्ट जो दूसरा हमारा वर्गीकरण है स्थिति के आधार पर, इनकी जो इंड कंडीशन है, एक सिरा जब फिक्स है इनका और दूसरा फ्री है, यानी कि एक सिरा आपका फिक्स रहेगा और दूसरा फ्री रहेगा, दूसरे सिरे पर कोई सपोर्ट नहीं लगा, जैसे आपका कैंटिलीवर बीम होता है उस टाइप का। तो उस स्थिति में आपका क्या होता है, इसमें स्पैन को ही देखा जाता है, जो आपकी वास्तविक लंबाई प्रभावी लंबाई होगी वास्तविक लंबाई की दो गुनी होगी, ठीक है, L equal to capital L equal to small two L होगा। नेक्स्ट हमारा जो तीसरा कंडीशन है, जब एक सिरा इनका हिंज होगा और दूसरा सिरा फिक्स होगा, एक सिरे पर हम हिंज लगा दिए और दूसरे सिरे पर हम फिक्स सपोर्ट लगा दिए हैं, तो आपका इस स्थिति में जो आपकी प्रभावी लंबाई होगी वास्तविक लंबाई के L by under root two के बराबर होगी। चौथा हमारा जो कंडीशन है, दोनों सिरे बद्ध, यानी कि जब दोनों सिरे फिक्स हैं, फिक्स सपोर्ट लगा हुआ दोनों सिरे पर, तब आपका क्या होगा, जो वास्तविक लंबाई होगी वो प्रभावी लंबाई की आधी होगी, L equal to L by two होगा। और कैसे होगा आगे भी हम फिगर की मदद से बहुत ही अच्छे से इसको क्लियर करने वाले हैं। और इन सभी के फार्मूला हम एक ही जगह देखेंगे, जैसे हम S F D B M D के फार्मूले एक जगह देखे थे और अभी हम स्लोप डिफ्लेक्शन के फार्मूले देखे थे, तो इस प्रकार से आपको दिखाए जाएंगे। वहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर उसको नोट कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये किसी भी एग्जाम के लिए, जो भी आप कॉम्पिटेटिव देने जाएंगे या फिर अभी सेमेस्टर के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि जो कैपिटल एल है उसको हम समतुल्य लंबाई यानी कि इक्विवेलेंट लेंथ या फिर प्रभावी लंबाई यानी कि इफेक्टिव लेंथ के नाम से जानते हैं कैपिटल एल को। और जो स्मॉल एल होता है वो हमारी Column की लंबाई के नाम से, जैसे आपको क्वेश्चन अगर दिया है न्यूमेरिकल तो उसमें लिखा है Column की लंबाई, तो Column की लंबाई का मतलब क्या है, स्मॉल एल की वैल्यू दी गई है। अगर समतुल्य लंबाई या फिर प्रभावी लंबाई लिख के दे रहा है तो इसका मतलब है कैपिटल एल की वैल्यू दी गई है। इसी को हम Column की लंबाई या फिर वास्तविक लंबाई भी बोलते हैं, एक्चुअल लेंथ बोलते हैं स्मॉल एल को। तो ये चीज़ें आप ध्यान देंगे कैपिटल एल और स्मॉल एल में क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट हम देखते हैं संपीड़न में भार के प्रकार तथा अंग का असफल होना। जो आपके संपीड़न में कंप्रेशन में जो लोड होते हैं उनके क्या क्या टाइप्स होते हैं और फेलोर के फेल कैसे कैसे होते हैं, तो इस प्रकार से हम देखेंगे। किसी अंग पर संपीड़न भार दो प्रकार से लगते हैं, एक आपका अक्षीय संपीड़न भार यानी कि एक्सियल कंप्रेसिव कंप्रेसिव लोड और दूसरा हमारा है उत्केंद्रित संपीड़न भार यानी कि इसेंट्रिक कंप्रेसिव लोड। तो दो प्रकार के आपके लोड यहाँ पर लगते हैं कंप्रेशन में। संपीड़न में कोई सदस्य दो प्रकार से भंग या असफल हो सकता है। संपीड़न में जो लोड लगते हैं दो प्रकार से आपको बताया गया, एक्सियल और इसेंट्रिक। और इसमें कोई भी मेंबर अगर आपका फेल होता है तो दो प्रकार से हो सकता है। कैसे, एक तो आपका डायरेक्ट कंप्रेसिव फोर्स से और दूसरा आपका बकलिंग से, ठीक है। तो दो प्रकार के इनके फेलोर के कारण हैं। सीधे संपीड़न बल से कुचलकर यानी कि ऑन क्रशिंग, क्रशिंग के बाद जैसे मान लीजिए कोई भी आपका Column है तो Column पे जब लोड लगाया जाता है तो Column के लोड से मतलब इससे ज़्यादा इसका जो वेट है इससे ज़्यादा लोड इस पर लग रहा है तो क्या होगा, ये आपका क्रश हो जाएगा। तो इसके क्रशिंग से जो आपका इसका फेलोर होता है वही हमारा होगा डायरेक्ट कंप्रेसिव फोर्स के कारण इसको कुचल कर यानी कि ऑन क्रशिंग से इसका फेलोर होता है। दूसरा हमारा बहकाव या बकलिंग, जैसे मान लीजिए कोई आपका कोई मेंबर है जैसे इसकी लंबाई ज़्यादा है तो इस पर अगर लोड आपका ज़्यादा लगता है तो ये डायरेक्ट क्रश नहीं होगा, इसकी लंबाई अगर ज़्यादा तो कहीं कहीं ना कहीं पार्ट इसका बकल कर जाएगा। तो इस प्रकार से ये होता है हमारा बकलिंग या बहकाव से। तो दो प्रकार से हमारा फेल हो सकता है। तो इसको हम डिटेल में देखेंगे, चलिए देख लेते हैं। माना कि पदार्थ के किसी टुकड़े की लंबाई बहुत कम है। जब लंबाई, यहाँ पर लंबाई की बात की क्योंकि जो Column आप पढ़े हैं short column, medium column, long column पढ़े हैं, तो उसी के बेसिस पे हम देखेंगे। माना कि पदार्थ के किसी टुकड़े की लंबाई बहुत कम है तो उस पर संपीड़न बल लगने से प्रतिबल पैदा होता है। जब हम उस पर कंप्रेसिव फोर्स लगाएंगे तो उस पर क्या होगा, स्ट्रेस पैदा होगा और इसका मान बल के साथ बढ़ता जाता है।
उसका मान आपका क्या होता है, बढ़ता जाता है। अंत में पैदा हुआ प्रतिबल जब उस पदार्थ के भंजन प्रतिबल यानी कि क्रशिंग स्ट्रेस के मान के बराबर हो जाता है तो टुक जो आपका टुकड़ा होता है दबकर कुचल जाता है। जो भी आपका मेंबर है वो आपका दबकर कुचल जाता है। इस भार जो आपका भार होगा, इस भार को कुचलने वाला भार यानी कि क्रशिंग लोड कहते हैं। इसके विपरीत यदि सदस्य बहुत लंबा है तो संपीड़न भार लगने से चित्र की तरह वह सीधा नहीं रहता, वरन उसमें विस्थापन हो जाता है। अगर बहुत लंबा होगा तो ये जो फिगर आपको दिखाया जा रहा है, जब बहुत लंबा होगा तो ये क्रश नहीं होगा, लेकिन इसका विस्थापन हो जाएगा, डिफ्लेक्ट कर जाएगा, यानी कि प्रारंभिक स्थिति इनकी ये थी, स्ट्रेट था, और बाद में जब इस पर लोड लगा तो लोड के कारण ये क्या हो गया, बकल कर गया, या इनकी बहकी स्थिति है, इसी को हम बकलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो इसी विस्थापन को बहकाव या बकलिंग कहते हैं। इस प्रकार जिस न्यूनतम भार या बल पर सदस्य अपनी प्रारंभिक स्थिति से हट जाता है वह उसका बहकाव भार या बकलिंग भार या फिर क्रांतिक भार कहलाता है। तो ये हमारा कहलाता है जिस आपका कोई भी भार या बल है, जिस न्यूनतम भार या बल पर ये अपनी प्रारंभिक स्थिति से हट जा रहा है, तो इसी को हम बकलिंग भार या फिर क्रांतिक भार या फिर बहकाव भार, इसी को हम बोलते हैं। तो इस प्रकार से दो चीज़ें होती है। जब आपका छोटा होगा कोई भी चीज़, कोई मेंबर आपका छोटा है तो आपका क्या हो जाएगा, क्रश हो जाएगा, कुचल जाएगा और इस प्रकार से इनका फेलोर हो जाएगा। जब बड़ा है, बहुत लंबा इनकी ज़्यादा है, तो क्या होगा, क्रश नहीं होगा, लेकिन इसके किसी न किसी पार्ट में बकल ही कर जाएगा। तो इस प्रकार से इनका फेलोर होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं बहकाव गुणांक। बहकाव गुणांक क्या होता है? स्ट्रट की दशा में तनुता अनुपात को ही बहकाव गुणांक या बकलिंग फैक्टर के नाम से जाना जाता है। तो स्ट्रट का तो हमको पढ़ना नहीं है, स्ट्रट जो आपका टॉपिक है ये हटा दिया गया है। तो ये स्ट्रट के लिए था। जो बकलिंग फैक्टर होता है, बकलिंग फैक्टर क्या होता है, स्ट्रट की दशा में जब आपका स्ट्रट होगा तो उसकी दशा में जो तनुता अनुपात है उसी को हम क्या कहते हैं, बहकाव गुणांक या बकलिंग फैक्टर के नाम से जानते हैं। लेकिन जो हमारा Column है, Column में हम तनुता अनुपात के नाम से जानते हैं और स्ट्रट के केस में हम किसके नाम से जानते थे, बहकाव गुणांक के नाम से उसी को हम जानते थे। जो आपका सिलेंडरनेस रेशियो होता है उसी के बारे में बात कही जा रही है। तो अगर हम बहकाव भार की बात करें तो बहकाव भार हम कैसे निकालेंगे, ये आपका किसके लिए होता है, छोटे Column के लिए होता है, ये प्रयोग होता है। जब आपका छोटा Column होगा तो उसके लिए अलग अलग फार्मूले हम यूज़ करते हैं। मीडियम के लिए कौन सा यूज़ करेंगे, अगर मीडियम Column है तो उसके लिए किस कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे, लॉन्ग Column है तो कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे, और अगर आपका शॉर्ट Column है तो कौन सा यूज़ करेंगे। तो अलग अलग फार्मूले भी हैं इनके। तो जब बहकाव भार हम निकालेंगे, P C equal to F C into F C आपका क्या है, क्रशिंग स्ट्रेस है, ये आपका क्या है, बी इंटू डी, यानी कि जो भी एरिया होगा। तो ये आपका छोटे Column के लिए ये फार्मूला यूज़ करते हैं बहकाव भार का। नेक्स्ट हमारा है तनुता अनुपात, यानी कि सिलेंडरनेस रेशियो हमारा क्या होता है, किसी Column की समतुल्य या प्रभावी लंबाई जो आपका कैपिटल एल होता है तथा उसके अनुप्रस्थ काट के गुरुत्व केंद्र पर न्यूनतम घूर्णन त्रिज्या यानी कि लीस्ट रेडियस ऑफ गेरेशन के के अनुपात को उस Column का तनुता अनुपात कहते हैं। किसी भी Column की जो समतुल्य लंबाई होती है यानी या प्रभावी लंबाई जिसको हम कैपिटल एल के नाम से जानते हैं, और जो उसका न्यूनतम घूर्णन त्रिज्या यानी कि के होता है उसके अनुपात को ही हम क्या कहते हैं, तनुता अनुपात बोलते हैं, यानी कि सिलेंडरनेस रेशियो। आप यहाँ पर देख सकते हैं तनुता अनुपात equal to effective length upon least radius of gyration यानी कि न्यूनतम घूर्णन त्रिज्या।
तो एस आर तंत्र अनुपात को हम एस आर से डिनोट करते हैं और एल अपन के मिनिमम, इसको हम शॉर्टकट में लिखते हैं S R slenderness ratio, L upon K minimum. L आपका क्या है, इफेक्टिव लेंथ है कैपिटल एल, और के मिनिमम आपका क्या है, लीस्ट रेडियस ऑफ गिरेशन। और I equal to आपको पता है I equal to A K square होता है, तो यहाँ से हम के की वैल्यू निकाल सकते हैं। के मिनिमम जो आपका के निकालेंगे वो मिनिमम ही होगा, के मिनिमम जो होगा वही हम यूज करते हैं। तो के मिनिमम इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root I upon A. तो जब भी हम इसको सॉल्व करेंगे तो अगर आपको के की वैल्यू डायरेक्ट नहीं पता है तो यहाँ से हम निकाल लेंगे के की वैल्यू आई अपन ए से, और एल की वैल्यू दी गई होगी तो यहाँ से हम सिलेंडरनेस रेशियो की वैल्यू बता सकते हैं। तो ये आपका होता है सिलेंडरनेस रेशियो, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारा होता है आयलर के सूत्र। आयलर फार्मूला क्या है, तो अभी हम एक प-, एक अभी हम पढ़े बहकाव भार। तो जो बहकाव भार होता है, बकलिंग लोड होता है, वो आप याद रखेंगे छोटे Column के लिए, शॉर्ट Column के लिए। जो आपका आयलर का सूत्र है वो किसके लिए होगा, ये आपका लॉन्ग Column के लिए। जब भी आपका क्वेश्चन पूछेगा न्यूमेरिकल तो वहाँ पर लॉन्ग Column की अगर बात की जा रही है तो वहाँ पर हम आयलर के सूत्र का प्रयोग करेंगे, उसी से उसकी वैल्यू हम फाइंड करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये आपके कंपटीशन में भी पूछे जाते हैं कि लॉन्ग, लॉन्ग Column के लिए हम कौन सा फार्मूला यूज करते हैं, शॉर्ट के लिए, या फिर ऐसा पूछ लेगा आयलर के सूत्र हम किसके लिए प्रयोग करते हैं। क्रि-, जो आगे हम पढ़ेंगे अभी उस, वो एक और सूत्र आपका दिया गया है मीडियम के लिए, और जो आपके शॉर्ट Column है उसके लिए क्या यूज करते हैं, तो सारी चीज़ें आपकी पूछी जाती है एग्जाम में। ये सूत्र केवल उन्हीं Column के लिए लागू होंगे जिनकी लंबाई उनके व्यास के तीस गुने से अधिक होगी। ठीक है, Column के दोनों सिरों की स्थितियों के आधार पर ये चार प्रकार के होते हैं। दोनों सिरों की जो स्थिति होती है इसके आधार पर ये, ये चार प्रकार के होते हैं, लेकिन ये किसके लिए होंगे, ये लंबे Column के लिए प्रयोग किए जाते हैं। आयलर ने चारों प्रकार के कॉलमों के बहकाव में भंग होने के लिए समतुल्य लंबाई के पदों में निम्न सूत्र दिया है। मेन जो इनका फार्मूला है ये आपका होता है बहकाव भार या क्रिपलिंग भार या आयलर भार जिसको हम बोलते हैं, पी भी बोल सकते हैं, ठीक है, ब-, बकलिंग लोड या फिर आपका क्रिपलिंग लोड या फिर आपका जो आयलर, आपका लोड होता है, तो ये तीनों आपके सेम ही हैं, तीनों के नाम से जानते हैं। तो ये आपका होता है formula pi square E I upon L square. ये आपका यूज़ किसके लिए करते हैं, लॉन्ग Column के लिए। और इसका भी फार्मूला अलग अलग होता है अलग अलग स्थितियों के लिए। जैसे अभी हम, अ, जो लंबाई को देखें, यानी कि Column के जो टाइप्स हम देखे थे उसमें हम देखे थे कि इनकी इंड्स, अ, जो कंडीशन है उसके आधार पर चार प्रकार के इनके इंड, अ, वो क्लासिफिकेशन होते हैं, और उसमें उनके जो, अ, जो वास्तविक लंबाई होती है, प्रभावी लंबाई होती है, उनका क्या आपस में रिलेशन होता है, उसको हम देखे थे। तो उसी यल को हम, ठीक है, जो हमारी वास्तविक लंबाई है कितने, अ, प्रभावी लंबाई के बराबर है, तो यहाँ पर हम रख देते हैं यल की जगह पर, और वो आपका चेंज होता चला जाता है इसी फार्मूले में। तो देखिए इस सूत्र में प्रत्येक प्रकार के Column की समतुल्य लंबाई का मान वास्तविक लंबाई के पदों में रखकर उस Column की विशेष, उस Column विशेष के लिए यह सूत्र प्रयोग किया जाता है। यानी कि ऐसा नहीं कि डायरेक्ट हम लॉन्ग Column दिया है तो यही सूत्र हम प्रयोग कर देंगे, ऐसा नहीं करेंगे। सूत्र तो हमारा मेन यही रहेगा। अभी हम जब क्वेश्चन करेंगे तो उसमें भी आपको देखने को मिलेगा, फार्मूला तो हमारा मेन यही रहेगा, लेकिन हमारा क्या होगा कि ये जो एल की वैल्यू होगी वो चेंज होगी हर कंडीशन के लिए, क्योंकि चार कंडीशन आपको मिलेंगे। एक तो आपका जब दोनों सिरा हिंज है, एक सिरा फिक्स है दूसरा फ्री है, या फिर एक फि-, एक फिक्स है दूसरा हिंज है, फिर दोनों सिरे फिक्स हैं। तो इस कंडीशन के अलग अलग कंडीशन के अलग अलग जो इनकी लेंथ की वैल्यू है, यानी कि जो वास्तविक लंबाई है, प्रभावी लंबाई है, किसके बराबर कब होती है, कब L by L equal to L होगी, कब L equal to L by two होगी, कब L equal to two L होगी, कब L equal to L by under root two होगी। तो उसके लिए हम यहाँ पर एल की वैल्यू चेंज करते चले जाएंगे, ठीक है। जो कंडीशन होगा उसके अकॉर्डिंग फार्मूला आपका मेन यही होगा, सारी वैल्यू आपकी यही होगी, केवल एल की वैल्यू आपकी चेंज होगी। आपका क्वेश्चन में दिया रहता है कि आपका इंड कंडीशन क्या है और उसी आधार पर हम एल की वैल्यू पहले रख लेंगे और एल की वैल्यू हम इस फार्मूले में रखेंगे और उसके बाद से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका पी ई है वो क्या है, बहकाव भार है। एल आपका column की वास्तविक लंबाई जो स्मॉल एल होगी वास्तविक लंबाई होगी, कैपिटल एल अगर होगा तो column की समतुल्य प्रभावी लंबाई होगा। आई आपका column का अनुप्रस्थ काट कर न्यूनतम जड़ता गुण होता है और ई आपका column के पदार्थ का यंग मापांक होता है। और column आप यहाँ से ऐसे दिखा सकते हैं, फिगर वगैरह अगर बनाना चाहें तो शॉर्ट column आपका शॉर्ट column दिखा देंगे, एस आर की वैल्यू तीस से कम है, लॉन्ग मीडियम में तीस से एक सौ बीस के बीच में होती है, लॉन्ग में आपका एक सौ बीस से अधिक होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं जो हमारा आयलर का सूत्र है उसके अलग अलग कंडीशन के आधार पर आपका फार्मूला क्या बनेगा उसको हम देखेंगे। फार्मूला क्या बनेगा इसको याद करने की जरूरत नहीं, बस आपका ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए। जो आयलर फार्मूला है pi square E I upon L square होता है, कैपिटल एल स्क्वायर, ठीक है। बस उसी में आपको इंड कंडीशन के जो आपके कंडीशन है वो पता होना चाहिए कि कब किस कंडीशन में आपकी एल की वैल्यू कब किसके बराबर होती है, स्मॉल एल के बराबर होती है, फिर स्मॉल टू एल के बराबर होती है, या फिर स्मॉल एल बाई टू के। तो ये आपको याद रखना है कि जो आपके column का क्लासिफिकेशन बताया गया उसमें जो एल की वैल्यू आपको बताई गई वो आपको याद रखना है, वो इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जब पहला हमारा कंडीशन है दोनों सिरों पर कब्जेदार या पिलर, जब आपके क्या होते हैं both ends hinge are pinned column, ठीक है, जो दोनों सिरे इनके हिंज हैं तो इस स्थिति में आपका क्या होता है, जो वास्तविक लंबाई होती है, ये जो आपकी प्रभावी लंबाई है वास्तविक लंबाई के बराबर होगी, एल इक्वल टू एल के बराबर, यानी कि यही यही आपका हिंज लगा है और यही इनका जो भी बकल हो रहा है यहीं से यहीं तक हो रहा है, यानी कि इनकी लंबाई इसकी लंबाई के बराबर है। तो इसमें क्या होगा, जब इसके दोनों सिरे ए तथा बी कब्जेदार हैं, इस column की जो समतुल्य लंबाई होगी वो आपकी प्रभावी लंबाई के बराबर होगी। केवल यह लंबाई आपको ध्यान देना है। बहकाव भार जो आपका होता है, जो एक्चुअल में आपका लोड है बहकाव भार, वो आपका क्या होगा, इस, इसी को हम आयलर भार भी बोलते हैं। तो P equal to pi square E I upon L square होता है, कैपिटल एल होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्मॉल एल दिया है या फिर कैपिटल एल दिया है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसके बराबर रखेंगे, स्मॉल एल स्क्वायर है। तो समतुल्य लंबाई के पदों में हम इसका जो भी हमारा फार्मूला कैसे निकालेंगे, ये वास्तविक के लिए है, ये हमारा देख सकते हैं, ये हमारा वास्तविक के लिए समतुल्य लंबाई के पदों में। तो जब एल इक्वल टू एल के बराबर ही है तो क्या करना है, कुछ नहीं करना, बस एल की जगह पे स्मॉल एल की जगह पे हम कैपिटल एल रख देंगे तो ये आपका हो जाएगा समतुल्य लंबाई के पदों में। इसमें हमारा क्या होता है, समतुल्य लंबाई कैपिटल एल होती है और हमारी जो वास्तविक लंबाई होती है स्मॉल एल होती है। तो बस यही आपका चेंज होता है। नेक्स्ट हमारा जो दूसरा कंडीशन है, एक सिरे पर बद्ध तथा दूसरे सिरे पर स्वतंत्र Column, एक एंड उसका फिक्स है, दूसरा एंड उसका फ्री है, तो हमारा एल की वैल्यू क्या हो जाएगी। देखिए ये आपका फिक्स सिरा है, ये आपका फ्री सिरा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक Column आपका है, Column क्या हो रहा है इतना इसका, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ये Column यहाँ से तक फिक्स है और ये जो लेंथ है, जो फिक्स सिरा है, इसकी लेंथ यहाँ से यहाँ तक स्मॉल एल है, लेकिन जो कैपिटल एल होगा इस टू एल के बराबर होगा। ये एक लंबाई आपकी इधर होगी, ये जो Column की लंबाई है और आधी लंबाई इसकी इधर है। तो जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो एल और एल क्या हो जाएगा, टू एल हो जाएगा। तो जो कैपिटल एल होगा आपका, जो प्रभावी लंबाई होगी वो यहाँ से यहाँ तक, जहाँ तक ये चेंज हो रहा है, ठीक है, बकल कर रहा है, उसके बीच का लोड होता है और ये आपका जितना आपका Column होता है उतना ही लोड होता है। तो ये कैपिटल एल आपका टू एल के बराबर होगा इस केस में, जब एक एंड इसका फिक्स होगा दूसरा फ्री होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फार्मूला आपका है P E equal to pi square E I upon four L square small L square है, और समतुल्य के केस में आपका इसकी लंबाई क्या हो जाएगी, L equal to two L हो जाएगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल की वैल्यू रख देंगे, ठीक है, एल की जगह पर हम क्या रखेंगे, यहाँ पर फोर एल स्क्वायर है और यहाँ पर हम L square to L रख देंगे। तो इस प्रकार से हमारा फार्मूला हो जाएगा एल स्क्वायर, ठीक है। समतुल्य लंबाई के पदों में केवल एल की वैल्यू आपको चेंज करनी है। नेक्स्ट हमारा है तीसरा जो कंडीशन है, एक सिरे पर कब्जेदार तथा दूसरे सिरे पर बद्ध Column, एक सिरे पर फिक्स है और दूसरे पर हिंज है, तो आपका क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से बकल किया यहाँ से और ये फिक्स है तो यहाँ पर तो करेगा नहीं, इससे कुछ दूरी पर ही किया है। तो ये एन जो आपका है पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, जो आपका नत परिवर्तन बिंदु होता है वो दिखाया गया है। तो जो नत परिवर्तन बिंदु होती है, ठीक है, उसके बीच की जो लंबाई होती है वो हमारी होती है प्रभावी लंबाई या फिर जो आपका समतुल्य लंबाई होती है। और जो आपका पूरा Column है यानी कि फिक्स जहाँ पर इसके सपोर्ट लगे हुए हैं उनके बीच की जो दूरी होती है वो हमारी होती है वास्तविक लंबाई स्मॉल एल। वही आपको यहाँ पर भी दिखाया गया, आप देख सकते हैं नत परिवर्तन बिंदु है, इनके बीच की दूरी और जो आपका Column है वास्तविक जो लंबाई है दोनों बराबर है। इसमें इसमें क्या है, Column की जो वास्तविक लंबाई थी वो तो इतना ही थी, लेकिन जो नत परिवर्तन बिंदु है यहाँ से यहाँ तक है, ये टोटल आपका हो जाएगा, ये प्रभावी लंबाई हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पर L equal to two L के बराबर है। जो तीसरा कंडीशन है उसमें क्या है कि जो Column की वास्तविक लंबाई थी वो तो जो जहाँ सपोर्ट लगा है उनके बीच की दूरी होगी, तो ये हमारा हो गया स्मॉल एल। लेकिन जो प्रभावी लंबाई होगी आपकी, ये आपका क्या होगा, जहाँ तक ये बकल कर रहा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जहाँ पर नत परिवर्तन बिंदु दिखाया गया, इनके बीच की जो दूरी होती है वो हमारी होती है कैपिटल एल। तो यहाँ पर हो जाएगा capital L equal to L by under root two. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल की वैल्यू क्या रख देंगे, L by under root two रखेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका फार्मूला आपका ये है, बस एल की वैल्यू चेंज करनी है, तो इस प्रकार से आपका फार्मूला चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो है दोनों सिरों पर बद्ध Column, जब दोनों फिक्स इनके फिक्स जो दोनों इंड होंगे फिक्स होंगे, तो यहाँ पर भी फिक्स है, यहाँ पर तो ये फिक्स जो इंड है जहाँ पर इनके सपोर्ट है उसके बीच की जो दूरी होगी वो हमारी स्मॉल एल होगी वास्तविक लंबाई Column की, और जहाँ से बकल कर रहा है तो ये फिक्स है तो कुछ दूरी पहले यहाँ से बकल करेगा, यहाँ से नहीं करेगा, तो यहाँ से और यहाँ तक के बीच की जो दूरी होगी वही हमारी कैपिटल एल कहलाएगी। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एल बाई टू के बराबर होगी, ठीक है। तो यहाँ पर फार्मूला हमारा यही है, इसमें हम एल की वैल्यू रखेंगे एल बाई टू, तो यहाँ से हमारा ये फार्मूला हमारा चेंज हो जाएगा, P equal to pi square E I upon L square. तो बस फार्मूला आपका एक ही है, बस वहाँ पर एल की वैल्यू आपको चेंज करनी है। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है नति परिवर्तन बिंदु, इसको हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हम समझ लेते हैं, आपको जो Column में दिखाया गया एन की एन लिखा हुआ था, तो बहकने के पश्चात column की अक्ष एन बिंदु पर अपने झुकाव की दिशा बदलती है, अतः एन को नति परिवर्तन बिंदु कहते हैं। और इन्हीं एन बिंदुओं के बीच column की लंबाई उसकी समतुल्य लंबाई कहलाती है। यानी कि जो इनके सपोर्ट होते हैं, सपोर्ट के बीच की जो लंबाई होती है वो column की वास्तविक लंबाई होती है, और जो इनका बहकाव होता है यानी कि जब बकलिंग होती है उनके बीच की जो लंबाई होती है, जो एन और एन पॉइंट दिखाया गया, तो हमारी column की प्रभावी लंबाई होती है। तो ये आप याद रखेंगे। तो ये हमारा हो गया लॉन्ग column के लिए आयलर सूत्र। नेक्स्ट हमारा जो एक फार्मूला है रैंकिन गॉर्डन सूत्र, ये हमारा होता है मीडियम column के लिए। तो ये तीन चीज़ें आप याद रखेंगे। आयलर सूत्र हम लॉन्ग column के लिए यूज करते हैं, बाद में बहुत हेल्प करेगी ये आपकी कंपटीशन में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और जो आपका रैंकिन गॉर्डन सूत्र है हम मीडियम column के लिए होता है, जो बहकाव भार है वो हमारा शॉर्ट column के लिए होता है। तो चलिए हम देख लेते हैं एक फार्मूला और आपका बचा हुआ है, उसके बाद हम न्यूमेरिकल को देखेंगे। जो रैंकिन गॉर्डन सूत्र है हमारा, बहुत छोटे column तो सीधे संपीड़न प्रतिबल के कारण भंग हो जाते हैं। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल बताई जा रही है। जो बहुत शॉर्ट column जो होते हैं, सीधे संपीड़न बल जो लगता है स्टार्टिंग में जब हम पढ़े तो वहाँ पर वो फेल हो जाते हैं, क्रश हो जाते हैं। तथा जो लंबे column होते हैं वो बहकने के कारण भंग हुए माने जाते हैं। दो प्रकार से आपका बहकाव होता है, तो एक आपका बहुत छोटा है तो क्रशिंग के कारण हो जाता है, और जब बहुत लंबा है तो बहकने के कारण यानी कि बकलिंग के कारण वो फेल हो जाता है। लेकिन जो जिनके आयलर सूत्र लागू होते हैं, जो आपके जिनके लिए क्या होते हैं आयलर सूत्र लागू होते हैं, जो लॉन्ग column है उनके लिए। परंतु जो मध्यम column के भंग होने में दोनों ही बातों पर विचार करना चाहिए। जब मीडियम column है अगर ये फेल हो रहा है तो दोनों ही बातों पर आपको विचार करना चाहिए। यदि किसी पदार्थ का अंतिम प्रतिबल संपीड़न में एफ सी है और काट का क्षेत्रफल ए है, तब छोटे column के भंग होने के लिए भार, जब आपका संपीड़न में प्रतिबल एफ सी और काट का क्षेत्रफल ए दिया है, तब आपका छोटा जो column है उसके भंग होने के लिए जो भार होगा आपका P C equal to F C into A, आपको पहले ही बताया गया कि शॉर्ट column के लिए ये फार्मूला भी यूज करेंगे, ठीक है, P C equal to F C into A. फिर यदि उसी पदार्थ के लंबे column के लिए बहकाव भार पी ई है तो मध्यम column के भंग होने के लिए रैंकिन के अनुसार पी आर भार निम्न सूत्र से दिया जाता है। तो पी ई की वैल्यू हम देख लीजिए, pi square E I upon L square होता है, ये आपका होगा लंबे column के लिए, ये छोटे column के लिए, और जो हमारा रैंकिन गॉर्डन सूत्र होगा हमारा होगा मध्यम column के लिए। तो इसके लिए फार्मूला आपका क्या होता है, पी सी हमको पहले पता है, पी ई हमको पहले पता है, तो ये हमारा one by P R equal to one by P C plus one by P. तो पी सी और पी ई की वैल्यू पता है, यही हम रख देंगे, यहाँ से हमको रैंकिन गॉर्डन का जो सूत्र है वो मिल जाएगा।
तो बस आपको सारी वैल्यू पुट करनी है। इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के बाद हम पी सी और पी की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे। P C equal to F C into A होता है और पी इक्वल टू क्या होता है, pi square E I upon L square. तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपका देख सकते हैं ये पी की वैल्यू रखनी है, पी सी की वैल्यू रखनी है। उसके बाद से जो फार्मूला हमको मिलेगा, फार्मूले पर हमको फोकस करना है। तो देखिए फार्मूला हमको मिलेगा P R equal to F C into A upon one plus A into L by K का होल स्क्वायर। तो ये फार्मूले को हमको ध्यान देना है, यही हमारा रैंकिन गार्डन का सूत्र है। तो ये आपको नोट कर लेना इंपॉर्टेंट है। और ये यूज कहाँ होता है, मीडियम Column के लिए। जब मीडियम Column का क्वेश्चन दिया हो तो वहाँ पर हम इस फार्मूले से उसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ए जो है आपका, सारी चीज़ें तो आपको पता है, एफ सी क्या है, ए क्या है, एल क्या है, के क्या है, लेकिन जो स्मॉल ए है ये आपका रैंकिन स्थिरांक होता है, ठीक है, रैंकिन कांस्टेंट होता है और इसकी वैल्यू अलग अलग होती है, यानी कि इसके केस होते हैं, जैसे मान लीजिए जिस प्रकार का आपका मटेरियल है उसके लिए अलग अलग होता है। और ये आपका दिया भी है कि आपके बुक में दिया है, तो इसको हम नोट कर लेंगे कि किसके लिए क्या होता है, ठीक है। और जैसे भी आपका देता है जिस भी मटेरियल का, ठीक है, मटेरियल के बारे में कहा जा रहा है, तो उसके लिए अलग अलग एक ही वैल्यू होती है, तो एक ही वैल्यू हम वहाँ से ले लेते हैं और बाकी सारी वैल्यू हमको क्वेश्चन में मिली होती है, तो यहाँ पर पुट करके हम रैंकिन गार्डन सूत्र से यहाँ से हम निकाल लेते हैं मीडियम Column के लिए। तो ये फार्मूला हमारा रैंकिन गार्डन सूत्र का है, P R equal to F C into A upon one plus A into L by K का होल स्क्वायर। और हमारा आयलर का सूत्र होता है pi square E I upon L square. और हमारा बकलिंग के लिए होता है आपका F C into A. Next हम देखते हैं, यहाँ पर सारे फार्मूले आपको एक जगह बता दिए गए हैं कि जब दोनों सिरे हिंज हैं तो आपको लंबाई क्या होगी, समतुल्य लंबाई प्रभावी लंबाई के जो आपकी वास्तविक लंबाई इसके बराबर होगी। और जब आपका आयलर सूत्र होता है आपका क्या हो जाएगा, pi square E I upon L square था या हमारा होता, और फिर हमारा समतुल्य लंबाई के केस में आपका ये फार्मूला हो जाएगा। इसी प्रकार से जब एक सिरा फिक्स है आपका और दूसरा हमारा फ्री है तो हमारा लंबाई क्या होगी और इनके केस में फार्मूले क्या होंगे आयलर सूत्र के। फिर हमारा तीसरा जो केस था, एक सिरा फिक्स है दूसरा सिरा इनका हिंज है, तो हमारी लंबाई क्या होगी, वास्तविक लंबाई और इनकी समतुल्य लंबाई क्या होगी, और वास्तविक लंबाई और समतुल्य लंबाई के केस में आयलर का सूत्र हमारा क्या होगा। सारे सूत्र को एक जगह दिखाया गया है। नेक्स्ट हमारा है दोनों सिरों पर बद्ध Column, जब दोनों सिरे हिंज हैं तो इनकी वास्तविक लंबाई और समतुल्य लंबाई क्या होगी, और समतुल्य लंबाई और वास्तविक लंबाई के केस में इनके आयलर सूत्र के फार्मूले क्या होंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई गई हैं। नेक्स्ट हमारा फार्मूले जो हो वो भी एक जगह दिखा दिए जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो, याद रहे क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। P C equal to F C into ये आपका बहकाव भार छोटे Column के लिए ये प्रयोग करते हैं, ये फार्मूला हम प्रयोग करते हैं, ठीक है। जो पी इक्वल टू होता है pi square E I upon L square, हम आयलर सूत्र लंबे Column के लिए प्रयोग करते हैं। और जो हमारा P R equal to F C into A upon one plus A into L by K का होल स्क्वायर होता है और रैंकिन गार्डन सूत्र होता है जो हम मीडियम Column के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी बता दी गई। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक आपका पॉइंट बच रहा है यहाँ पर, Column पर उत्केंद्रित भार, जो इसेंट्रिक जो आपका लोड होता है वो क्या होता है। स्टार्टिंग में ही आपको बताया गया कि एक एक्सियल लोड आता है और एक आपका होता है इसेंट्रिक लोड। तो एक्सियल और इसेंट्रिक के बारे में तो बताया गया था, थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल में देख लेते हैं और कुछ फार्मूले इनके देख लेते हैं। अगर आपके एग्जाम में इसेंट्रिक लोड से क्वेश्चन आता है तो उसको भी आप आसानी से कर पाएंगे, क्वेश्चन भी आपको इसेंट्रिक लोड पे कराया जाएगा। देखिए Column पर जो उत्केंद्रित भार होता है, यह भार column के अनुप्रस्थ काट के गुरुत्व केंद्र से हटकर लगता है। जो इनका गुरुत्व केंद्र यानी कि जो इनका सेंटर यहाँ पर एक्सिस दिखाया जा रहा है तो इससे हटकर लगेगा, ठीक है, इससे हटकर लगा है और जहाँ तक लगेगा वहाँ से इनके एक्सिस के बीच की दूरी होती है, ई होती है, इसी को हम बोलते हैं इसेंट्रिसिटी यानी कि उत्केंद्रता। पहले भी आपको बताया गया, वही सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई हैं। यहाँ से आपको फार्मूला मिल जाता है, एक आपका अधिकतम संपीड़न प्रतिबल F one equal to P by A E into Y upon K square plus one, और अधिकतम तनाव में अगर प्रतिबल हम निकालना चाहें तो F two equal to P by A one minus E into Y upon K square. तो इस प्रकार से दो फार्मूले, अगर आपको मैक्सिमम आपको कंप्रेसिव स्ट्रेस निकालना है, मैक्सिमम आपको टेंसाइल स्ट्रेस निकालना है, तो इन फार्मूलों का यूज करेंगे और वहाँ से आप निकाल सकते हैं इसेंट्रिसिटी के केस में। उत्केंद्रित भार के कारण यदि किसी column का बायां भाग संपीड़न में है तो उसका दायां भाग तनाव में होगा। एक पार्ट इसका कंप्रेशन में है तो दूसरा पार्ट इसका टेंशन में होगा, और इस प्रकार से दोनों पार्ट में हमको जो स्ट्रेस, जो भी हमारा स्ट्रेस होता है वो निकालना होता है, तो यहाँ पर अलग अलग फार्मूले हम यूज करके निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल जो आपके इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, आप जितने भी एग्जाम्पल में न्यूमेरिकल दिए गए हैं सभी प्रकार के एक एक न्यूमेरिकल आप जरूर सॉल्व करके जाइए, जिससे आपको कोई भी न्यूमेरिकल अगर देता है तो उससे कन्फ्यूजन ना हो। न्यूमेरिकल इसमें भी बहुत ईजी है, बस क्या कर सकता है क्वेश्चन को घुमा देगा कि कोई भी चीज़ें आसानी से ना पूछकर कुछ और, जैसे आप देख सकते हैं अभी क्वेश्चन आप कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, किसी column के दोनों सिरे कब्जेदार हैं, तो यहाँ पर देखिए केस आपको बताया जा रहा है, कंडीशन क्या है, इस कंडीशन पे हमको एल की वैल्यू याद रखनी है, एल की वैल्यू क्या होगी और इसके लिए फार्मूला हमको कौन सा column है तो फार्मूला हम कौन सा यूज करेंगे। तो देखिए column की काट का व्यास आपका दिया है पाँच सेंटीमीटर तथा लंबाई तीन मीटर है। यहाँ पर लिखा है आयलर सूत्र की सहायता से column का बहकाव भार ज्ञात कीजिए। इसका मतलब क्या है कि ये जो column है ये लॉन्ग column दिया गया है आपका, तो आयलर सूत्र की सहायता से लिख दिया है, तो आयलर सूत्र ही यहाँ पर यूज करेंगे और कोई भी सूत्र यूज नहीं करेंगे। और एक चीज़ हमको ध्यान देंगे, जो आयलर सूत्र है उसमें कैसे हम इसको सही तरीके से यूज करेंगे, column के दोनों सिरे कब्जेदार यानी कि हिंज है, तो उस केस में हमारा वास्तविक लंबाई प्रभावी लंबाई क्या उनका आपस में रिलेशन होता है वो हमको ध्यान देना है और वो इस आयलर सूत्र में हमको फिल करना है और उसके बाद से हमको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए डी आपका दिया है यहाँ पर, जो व्यास दिया है पाँच सेंटीमीटर एम एम में चेंज के लिए, लंबाई दी गई है तीन मीटर, ई की वैल्यू दी गई है। फॉर बोथ इंच और हिंज, इसके कंडीशन में हमका हमारा क्या होता है, जब दोनों इंड इसके हिंज होते हैं तो एल इक्वल टू एल होता है, यानी कि small L equal to capital L, जो इनकी वास्तविक लंबाई वो प्रभावी लंबाई के बराबर होगी। इसमें कोई चेंज नहीं होगा, जो एल की वैल्यू है वही रहेगी। आई की वैल्यू हम निकाल लेंगे और आयलर सूत्र आपका होता क्या है, P equal to pi square E I upon L square होता है। तो यहाँ पर एल इक्वल टू एल है तो कोई चेंज नहीं होगा, डायरेक्ट हम जो स्मॉल एल की वैल्यू है वही रख देंगे और यहाँ से हम इसको सॉल्व कर लेंगे, तो ये हमारा हो जाएगा इनका जो भी बहकाव भार है ये हमारा निकल गया। आयलर सूत्र लिखा था, आयलर सूत्र से हम इसको निकाल लिए। बस आपको ये ध्यान देना है कि जब कंडीशन क्या है तो उस केस में हमारा एल की वैल्यू क्या होगी, यही थोड़ा सा चेंज होता है। इसमें क्या है ये भी पूछ सकता है आपका, देखिए सारी वैल्यू दी गई है तो यहाँ पर हो सकता है कभी कभी आई की वैल्यू पूछ ले, ठीक है, ऐसा नहीं कि एक ही चीज़ पूछे, एल की वैल्यू पूछ सकता है। अगर आपका यहाँ पर दिया गया बहकाव भार दिया गया है और ई की वैल्यू दी गई, आई की वैल्यू, तो एल की वैल्यू भी पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को घुमाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है, एक स्टील स्तंभ का व्यास 60 एम एम लंबाई 60 एम एम तथा लंबाई एक मीटर है, व्यास और लंबाई दिया गया है। स्तंभ का निचला सिरा फिक्स है तथा ऊपरी सिरा मुक्त है, यानी कि कंडीशन इनके इंड कंडीशन दिए होंगे तो उसी के आधार पर हमको एल की वैल्यू पता करनी है। एक सिरा इनका फिक्स है, दूसरा फ्री है। स्तंभ पर आरोपित अधिकतम अक्षीय भार यानी कि आकुंचन के बगैर ज्ञात कीजिए। स्तंभ के लिए सुरक्षा गुणांक आपका दिया गया है, इनका अधिकतम जो स्तंभ पर आरोपित अक्षीय भार है उसको हमको ज्ञात करना है। तो आप देख सकते हैं डी इजकल टू साठ M M, L equal to एक मीटर, एम एम में चेंज कर लिए। जब दोनों इंड इनके फिक्स हैं, सॉरी एक इंड इनका फिक्स है और दूसरा फ्री है, तो उस केस में होगा जो वास्तविक लंबाई होगी प्रभावी लंबाई की दो गुनी होगी। ठीक है, इस केस में आपका वास्तविक लंबाई इनकी प्रभावी लंबाई की दो गुनी होगी। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनका एल की जो वैल्यू है उसमें हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे और सुरक्षा गुणांक दिया है चार, ई की वैल्यू दी गई तो आई की वैल्यू सबसे पहले निकालेंगे, इनका बहकावा निकालेंगे, पाई स्क्वायर ई आई अपन एल स्क्वायर से एल की वैल्यू हम रख देंगे, किस यहाँ पर टू एल है, ठीक है, तो टू एल कर दिए, इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से आपको बहकावा भार मिल गया। अब हम क्या करेंगे, सुरक्षा गुणांक दिया है तो अधिकतम अक्षीय भार निकालना है, तो जो हमारा बहकावा भार है उसमें सुरक्षा गुणांक से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हमको अधिकतम अक्षीय भार मिल जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, अगर आपको रैंकिन गार्डन का सूत्र प्रयोग करेंगे तो वहाँ पर स्मॉल ए की वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए हमारा ये चार्ट दिया गया रहता है, इसको आप नोट कर सकते हैं। जब इसके इसका केस क्या है, दोनों सिरे पर कब्जेदार Column के लिए एफ सी तथा ए के मान, जब दोनों सिरे फिक्स हैं, सॉरी हिंज हैं, जब दोनों सिरे पर कब्जेदार Column है, हिंज Column है, तो उसके लिए एफ सी और ए की वैल्यू दी गई है। किस में यूज़ होता है, रैंकिन गॉर्डन फार्मूले में यूज़ होता है। जब आपका ढलवा लोहा पदार्थ दिया गया, हम पहले भी आपको बताया मटेरियल के आधार पर ये होता है, तो जब ढलवा लोहा कास्ट आयरन की बात कही जा रही है क्वेश्चन में, तो उसके लिए आपका एफ सी की वैल्यू होगी ये आपका पाँच सौ बासठ। लेकिन क्या होगा, कंडीशन ये होगा कि जब दोनों उसके सिरे होंगे, कब्जेदार होंगे, हिंज होंगे, और यहाँ पर ई की वैल्यू हो जाएगी इक्यानवे दशमलव दो और रैंकिन स्थिरांक यानी ए की वैल्यू आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपका होता है एक बटे सोलह सौ। जब आपका माइल्ड स्टील दिया है तो उस केस में आपका एफ सी की वैल्यू दो सौ छिहत्तर, ई की वैल्यू दो सौ दस और आपका रैंकिन स्थिरांक स्मॉल ए की वैल्यू एक, एक वन अपॉन पचहत्तर सौ। नेक्स्ट हमारा है पिटवा लोहा, अगर रेड आयरन दिया है तो दो सौ तैंतीस एफ सी की वैल्यू, ई की वैल्यू दो सौ तेरह और आपका रैंकिन स्थिरांक वन बाई नाइन थाउजेंड। लकड़ी अगर दिया है, वुड दिया है तो एफ सी की वैल्यू चार सौ तिहत्तर और यंग स्थिरांक यंग मापांक आपका ई की वैल्यू छियानवे और रैंकिन स्थिरांक one by two two thousand यहाँ से दिया गया रहता है। तो ये आपका एक वैल्यू यहाँ से मिल जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं इनके क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है रैंकिन गार्डन सूत्र से हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, एक दो मीटर लंबा ढलवा लोहे का खोखला पाइप जिसका बाह्य व्यास आठ सेंटीमीटर तथा आंतरिक व्यास छः सेंटीमीटर है, एक स्तंभ की तरह प्रयोग किया गया है। यदि इसके दोनों सिरे बद्ध हो, यानी कि दोनों सिरे फिक्स हैं, तो रैंकिन सूत्र का प्रयोग करते हुए क्रिपलिंग भार ज्ञात कीजिए। एफ सी की वैल्यू आपकी दी गई है, एल की वैल्यू दी गई है, डी की वैल्यू कैपिटल डी यानी कि जो आपका बाहरी व्यास है, आंतरिक व्यास है, और जब दोनों सिरे इनके फिक्स हैं तो हमारे क्या होता है, L equal to L by two होता है इस केस में। तो एल जो दिया इसका आधा हो जाएगा हमारा, और एफ सी की वैल्यू हमारी दी गई है, ए की वैल्यू हम निकालेंगे pi by four D square होता है, तो जब इनके आंतरिक और बाहरी व्यास है तो डी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर कर लेंगे, यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी। ऐसे हम जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे तो pi by sixty four into D square D power four होता है, तो जब इनका आंतरिक और बाहरी दो व्यास है तो इसमें से हम इसको माइनस कर लेंगे। तो इस प्रकार से हम आई और ए की वैल्यू निकाल लेंगे। अब हमारा जब ढलवा लोहा है तो उसके लिए रैंकिन स्थिरांक आपका क्या हो जाता है, एक बट्टे सोलह सौ होता है, अभी आपको चार्ट में दिखाया गया। ई की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, जब ये आपका रैंकिन स्थिरांक आपका वन बाई सोलह सौ है ढलवा लोहे के लिए, तो ई की वैल्यू भी आपकी दी गई रहती है इक्यानवे होता है, तो यहाँ से हमारी ई की वैल्यू मिल गई। अगर नहीं दिया है तो ई की वैल्यू भी हम वहाँ से रख लेते हैं चार्ट से। अब हमको क्या है, S R equal to L by K, ठीक है, L by K slenderness ratio अगर निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी हमारा रैंकिन गार्डन का सूत्र होता है P R equal to F C into A upon one plus आपका यहाँ पर दिखाया गया है A into L by K का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर हमको क्या चाहिए, एफ सी चाहिए, ए चाहिए, ए हम निकाल लिए, एफ सी दिया हुआ है, स्मॉल ए भी हमको मिल गया चार्ट से, एल बाई के की वैल्यू हमको पता होनी चाहिए, तो एल बाई के हम यहाँ से निकालते हैं सिलेंडरनेस रेशियो से एल बाई के, लेकिन उसके लिए हमको क्या करना था, के की पहले वैल्यू हम निकालेंगे, के इक्वल टू क्या होगा, under root I upon A होता है, आई की वैल्यू हमको पता है, ए की वैल्यू पता है, तो यहाँ से हम के की वैल्यू निकाल लेंगे साइड में, के की वैल्यू हमको मिल गई, तो अब क्या एल की वैल्यू हमको मिली होती है, तो एल बाई के से हम एस आर निकाल लेते हैं सिलेंडरनेस रेशियो। आपका एस आर देखिए कितना आ रहा है, चालीस आ रहा है, यानी कि तीस और एक सौ बीस के बीच में है, तो आपका क्या होगा, मीडियम Column होगा, तीस से कम होता तो आपका शॉर्ट Column होता। तो मीडियम के लिए हम रैंकिन गॉर्डन सूत्र का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ से हमको पता चल गया रैंकिन सूत्र का प्रयोग करना, और दिया भी है आपके क्वेश्चन में रैंकिन सूत्र का। तो रैंकिन सूत्र से आपका क्या हो जाएगा, P R equal to F C into A upon one plus A into L by K का होल स्क्वायर। सारी वैल्यू हम रख देंगे, एल बाई के की वैल्यू हमको यहाँ पर मिली हुई है चालीस, ये रख देंगे, और यहाँ से रैंकिन गॉर्डन सूत्र से आपका मिल जाएगा क्रिपलिंग बार 65.7 किलो न्यूटन। तो इस प्रकार से रैंकिन गॉर्डन सूत्र का भी हम प्रयोग कर चुके हैं यहाँ पर। तो अलग अलग जो टाइप्स के न्यूमेरिकल है सभी न्यूमेरिकल आप कीजिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी खोखले Column की लंबाई तीन मीटर तथा बाहरी और भीतरी व्यास क्रम से ग्यारह सेंटीमीटर तथा नौ सेंटीमीटर है। इसके केंद्र से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर सौ किलो न्यूटन का भार लगता है। ये आपका इसेंट्रिसिटी वाला केस है। केंद्र से तीन तीन सेंटीमीटर की दूरी पर ये लोड लग रहा है, यानी कि जो इसेंट्रिसिटी ई की वैल्यू है आपकी तीन सेंटीमीटर होगी। Column में अधिकतम तनाव तथा संपीड़न प्रतिबल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको इसेंट्रिसिटी का केस है, अधिकतम आपको तनाव और अधिकतम प्रतिबल संपीड़न में प्रतिबल आपको बताना है। तो ई की वैल्यू हमारी क्या है, तीन सेंटीमीटर, यानी कि जितनी दूरी पर आपको सेंटर से लोड लग रहा है वही हमारी इसेंट्रिसिटी हो जाती है। पी आपका दिया गया है सौ किलो न्यूटन जो आपका लोड लग रहा है, डी आपका है ग्यारह सेंटीमीटर और स्मॉल डी आपका है नौ सेंटीमीटर, बाहरी और आंतरिक व्यास दिया है। यहाँ से हम ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, इनका क्षेत्रफल, और वाई की आपका क्या होता है, डी बाई टू होता है, जो गहराई होती है उसकी आधी दूरी होती है वाई। तो हमारा गहरा ये डी की वैल्यू वाई की वैल्यू मिल गई डी बाई टू से, आई हम निकाल लेंगे जो इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं डायरेक्ट स्ट्रेस का जो फार्मूला होता है F D equal to P by A होता है। तो पी की वैल्यू हमको पता है, ए निकाल लिए तो यहाँ से हमको पी बाई ए मिल जाएगा। Bending stress F B equal to होता है P into E into Y upon I, ये फार्मूला हमारा होता है बेंडिंग स्ट्रेस का। तो इसके लिए हम ये सारी वैल्यू रख के निकालेंगे। ई आपको पता है, पी भी पता है, वाई भी पता है, आई भी हम निकाल लिए हैं, तो यहाँ से हमको मिल जाएगा। तो जब अधिकतम प्रतिबल हमको निकालना है तो मैक्सिमम जो हम निकालेंगे मैक्सिमम प्रतिबल, तो F B plus F D हम कर देंगे, यानी कि इन दोनों को ऐड कर देंगे, हमारा अधिकतम मिल गया। जब न्यूनतम निकालना है तो यहाँ से एफ बी में से एफ डी को माइनस कर देंगे तो यहाँ से हमको न्यूनतम मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ये सभी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और जो आपका ये column का चैप्टर था ये कंप्लीट हो चुका है पूरा। तो ऐसी वीडियोज़ के लिए आप चैनल पर बने रहिए। इस इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।